हेलो बच्चों, स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Alok motion classes में। बच्चों आज हम आपके लिए जो आपके सीजी बोर्ड का Assignment 4 आ गया है माह नवंबर के, तो आपके कक्षा 10वीं के विषय गणित के सभी प्रश्नों के हल इस वीडियो पर हम आपके लिए ले आए हैं। तो आपको इस वीडियो में सभी प्रश्नों के बेहतरीन आंसर मिलने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। इसका अगर आपको PDf चाहिए तो आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। लेकिन PDf आपको तभी मिलेगा जब आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पास देखिए, यहाँ पास है आपका प्रश्न क्रमांक एक है। प्रश्न क्रमांक एक है, एबीसी एक त्रिभुज है जिसमें एडी भुजा बीसी पर लंब है, तो सिद्ध कीजिए कि A B square plus C D square is equal to B D square plus A C square. तो ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं, यहाँ हमने हल किया है, ठीक है। तो यहाँ पास आप सबसे पहले जो दिया है उसे हमने लिख दिया है, आ, त्रिभुज ए बी सी क्या है, मतलब जो ए, ए, ए बी सी है वो एक क्या है, त्रिभुज है, ठीक है। और जिसमें ए डी क्या है, बी सी पर लंब है। तो यहाँ पास आपको ऐसे लिख देना है, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पास हमने किया क्या है, जो त्रिभुज ए डी बी में पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग किया है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं ये है आपका त्रिभुज ए डी बी, ठीक है। इसमें आपको पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करना है, ठीक है। सो यहाँ पास आप जानते हैं पाइथागोरस का सूत्र क्या होता है, कर्ण का वर्ग यानी कि ए बी का वर्ग इज इक्वल टू किसका, लंब का वर्ग यानी कि ए डी का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो यहाँ पास ये क्या हो जाएगा, आधार क्या है, बी डी का वर्ग, ठीक है। तो ये हो गए आपका पाइथागोरस प्रमेय का। तो इसे हमने सूत्र का उपयोग करके हमने इक्वेशन वन बना लिया इसे। फिर इसी के बाद यहाँ पास हमने जो ये लंब के इस साइड वाला है उस त्रिभुज में हमने पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग किया, कौन से, ए डी सी यानी कि ये वाला, ठीक है। सो यहाँ पास इसका उपयोग करने के बाद वही कर्ण ए पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र लगाया और इससे हमें समीकरण दो प्राप्त हुआ, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पास आगे, तो यहाँ पास हमने समीकरण एक में से समीकरण दो को क्या कर दिया, घटा दिया। अब घटाने के बाद यहाँ पास आप देख सकते हैं हमें क्या मिला, ये हमारा ये प्रूव हो गया, ठीक है। तो यहाँ पास आपको इसे कैलकुलेट कर लेना है, मतलब इसे आपको अच्छे से हल कर लेना है, ठीक है। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं ये हमारा क्या हो गया, प्रूव हो गया। हमें जो लाना था A B square plus C D square is equal to B D square plus A C square, तो ये हमारा प्रूव हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक दो।
यदि कोई रेखा ए बी सी की भुजाओं ए बी और ए सी को क्रमशः बिंदु डी और ई पर प्रतिच्छेद करे तो भुजा बी सी के समांतर हो तो सिद्ध कीजिए कि A D upon A B is equal to A E upon A C ठीक है? तो यहाँ पास देखिए, इसे हमें प्रूव करना है। तो सबसे पहले वही हमने एक यहाँ पास क्या बनाया, त्रिभुज बनाया ए बी सी, जिसमें क्या है, जो डी ई है वो बी सी के क्या है, समांतर है। तो यहाँ पास हमने लिख भी दिया, ठीक है, जो हमारा डी ई है, ए है वो बी सी के समांतर है, ठीक है। सो यहाँ पास आप और लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी दिया है, ठीक है। सो ये हो गया। फिर इसके बाद यहाँ पास हमें क्या करना है, यहाँ पास जो आपका ए डी है, यहाँ पास जो आपका ए डी है वो क्या है, बराबर है किसके, बी डी के, ठीक है। तो यहाँ पास हमने क्या लिख दिया, ए डी जो है आधा है किसके, बी डी के। तो यहाँ पास हमने ऐसे इसे लिख दिया। तो इसी तरह इस साइड का भी है, ठीक है। अब यहाँ पास हमने इसे क्या कर दिया, प्रमेय का उपयोग करके हमने इसके अंश और हर को बदल दिया, ठीक है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पास ये प्रमेय का उपयोग करते हुए आपने प्रमेय अगर पढ़, पढ़ा होगा, मेरे को ध्यान नहीं आ रहा कौन सा प्रमेय है, लेकिन अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको बन जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पास आप देख सकते हैं ऐसे हमने इसे सॉल्व किया है, क्रमशः आप स्टेप बाय स्टेप देखते जाइए, ठीक है। सो यहाँ पास ये हमारा प्रूफ हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक तीन है, ठीक है। वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए यदि जीवा की लंबाई तथा केंद्र से दूरी आठ सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर है। तो यहाँ पास हमने एक पहले वृत्त बनाया है, आप यहाँ पास देख सकते हैं। और यहाँ पास आपको वृत्त के अंदर क्या दिख रहा है, यहाँ पास आपको एक ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है। सो यहाँ पास हमने लिखा है माना वृत्त का केंद्र ओ है तथा ए बी एक जीवा है। तो यहाँ पास जो आपका ए बी क्या है, ये है, ठीक है। सो यहाँ पास आपको ये लिख लेना है। फिर इसके बाद यहाँ पास जो आपका ए बी है वो दिया है आठ सेंटीमीटर, ठीक है। इसी तरह जो आप में ओ सी है वो ए बी पर क्या है, लंब है, ठीक है। सो यहाँ पास आपको ओ सी की वैल्यू दिया है तीन सेंटीमीटर, ठीक है। सो यहाँ पास देखिए जो क्या बोला है कि वो दो गुना है, ए बी बराबर क्या हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पास ये आपका मल्टीप्लाई हुआ और यहाँ पास जो आपका ए सी की वैल्यू आ गया वो आ गया फोर सेंटीमीटर, ठीक है। सो यहाँ पास आपको ये जो आपका एक ट्रायंगल बन रहा था राइट एंगल ट्रायंगल, तो यहाँ पास ओ सी ए में क्या कर देना है आपको, पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करना है। तो यहाँ पास ये आपका पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र हो गया, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग वाले फार्मूला से ये हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपका यहाँ पास ओ ए निकल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पास ये आपका फाइव सेंटीमीटर आ गया। फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पास है प्रश्न क्रमांक चार है, सिद्ध कीजिए कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल 180 होता है। तो यहाँ पास आपको प्रूव करना है कि किसी भी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 है, अंश होता है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं, यहाँ पास आपको एक चक्रीय चतुर्भुज दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पास आप सबसे पहले लिखेंगे दिया है एक चक्रीय चतुर्भुज, ठीक है। अब यहाँ पास आपको सिद्ध क्या करना है, आप यहाँ पास देख सकते हैं कोण बी ए डी प्लस कोण B C D is equal to कोण ए बी सी प्लस कोण A D C is equal to one eighty degree, ठीक है। अब यहाँ पास आपने रचना किया है ए सी और बी डी को मिलाया है, ठीक है। तो यहाँ पास आपको आसानी से जैसा लिखा गया है वैसा आपको अच्छे से लिख लेना है, ठीक है। अब यहाँ पास यहाँ से यहाँ तक आपको लिखने के बाद यहाँ से यहाँ तक आपको अच्छे से लिख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पास जो आपका परिणाम है वो सिद्ध हो गया है कि आपका जो चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग होता है वो क्या होता है, ए, सॉरी कोणों का योगफल होता है वो क्या होता है, 180 होता है। तो ये हो गया आपका परिणाम सिद्ध, ठीक है। तो आपको अच्छे से इस तरह लिख लेना है। फिर इसके बाद अगला प्रश्न क्रमांक पाँच है, त्रिभुज एबीसी के परिगत वृत्त की रचना कीजिए जिसमें ए बी बराबर आठ सेंटीमीटर, बी सी बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण जो बी है वो साठ डिग्री है। रचना के पद लिखिए। तो यहाँ पास आपको सबसे पहले तो ये जो डिटेल्स दिए गए हैं इसकी मदद से आपको एक परिगत वृत्त वृत्त की रचना करना है। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं ये एक परिगत वृत्त की रचना है। सो यहाँ पास आपको रचना में जो आपने किया है तो यहाँ पास हमने अच्छे से लिखा हुआ है, ठीक है। सो यहाँ पास आपको जैसा भी लिखा है वैसा आपको लिख लेना है। तो सबसे पहले लिखा है बी पर B C is equal to five centimetre खींचिए और साठ डिग्री साठ डिग्री का कोण खींचिए, ठीक है। तो यहाँ पास आपका जो कोण एक्स बी सी है वो साठ डिग्री का हो जाएगा। सो यहाँ पास आप देख सकते हैं ये जो आपका है साठ डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला। अब इसी तरह आपको जैसा इसमें दिया है वैसा आपको लिख लेना है अच्छे से, ठीक है। सो ये हो गए आपके प्रश्न क्रमांक पाँच का उत्तर। तो आपके विषय गणित में प्रश्न पाँच तक ही दिए थे और हमने पाँचों के उत्तर अच्छे से कर लिए हैं। सो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपने भी सभी प्रश्नों के उत्तर अच्छे से किए होंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।